आज उतेश की दो महान हस्तियों महात्मा गादी और भारत के दूसरे प्रधान मंत्री लाल भादुर्ष शास्त्री की जैन्ती है। मेर डॉक्टर रुमेश कौतम, कैंट विधायक संजीव अगरवाल पूर्व, केंद्री मंत्री वसांसर संतोष गंगवार और बीजवेपी महानगर अध्यक्ष अधीर सकसेना समेत बड़ी संख्या में भाजपाईयों ने सबसे पहले गादी उद्यानिस्थित महात्मा गाद और लाल भादुर शास्त्री की जयनती मनाई जाती है, दोनों ही हस्तियों को उनके विशेश योगदान के लिए याद किया जाता है। कर उन्हें याद किया जाता है। इस आउसर पर मेर डॉप्टर उमेश गौतम ने कहा कि बापु की जहनती पर स्वच्छानजुली कारिक्रम का असर देखने को मिल रहा है। आज भी शहर के लोगों की ओर से स्वच्छता बयान चलाया जा रहा है। और ये जन आंदोलन बन जाया तो बारेली स्वच्छता क्योर बढ़ता नजर आएगा। वहीं पूरुवक केंद्रिय मंत्री वसांसर संतोष गंगवार ने कहा कि महात्मागादी और लाल भादुर शास्त्री ने देश को जिस्त दिशा में ले जाने का काम क्या वो अविस्मरडी है। साथी उन्ह का कारेकरम चल रहा है जो हम कल से पूरे शहर में एक घंटे हर वाड में हर जगे हम लोगों ने सपाई अभयान चलाया था तो उसका आज असर देखने को मिल रहा है कि कल जब लोगों ने देखा तो उनके अंदर भी भावना जागरत हुई कि बापू के परती नमन करते हु अगर यह जना अंदोलन खड़ा हो जाता है तो बरेली स्वच्च और स्वच्चता की तरफ बढ़ता हुआ नजर आए तो वास्तप में आज महात्पूर दिन है आदरनी महात्मा गाधी और लाल भाहत्व शात्री जी तो देश के महान विभूतियों का आज का जनम दिन है और निश्चित रूप से हमारे देश को जिस दिशा में ले जाने का काम करें लोगों ने वो अब इसमर नहीं है और जिनंतर इनके बताय रास्ते पर हम लोग से लें और देश का एक सही दिशा में भुला करने का काम करने का